जै जोहार संगी हो, नमस्ते, हेलो फ्रेंड्स, मैं लता जंगेल अपने किचन में आप सभी का स्वागत करती हूँ, आज मैं मठरी बनाने वाली हूँ, वो भी फ्लावर मठरी, तो चलिए इस दिपवली कुछ नया ट्राय कर लेते हैं, क्या-क्या समागरी चाहिए हम देख 250 ग्राम मैदा ले रहर दे ले विए देखेएपाणी ले लिए नमक ले, तल ने और मूर के लिए तेल ले लिए मायदा किक दाल देगे, अब इसमें 3 चमच देल डाल देंगे मूर के लिए मूर ढालना बहुत ही जरूरी है Imaudya जरूरी है क्या क्रण्ची चाहिए, बन जाना चाहिए, बिल्कुल ये देखे, ये बिल्कुल पर्फेक्ट है, अब इसमें हम स्वात के अनुसार नमक डाल देंगे, और अच्छे से मिक्स कर देंगे, अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके हम आटा गूत लेंगे, ये देखे, बिल्कुल पर्फेक्ट है, न देखिए यह पांच मिनिट हो चुका है अब एक थाली ले लेंगे और थाली में बड़ा सा रोटी बना लेंगे यह देखिए गोल-गोल करके हम इसे हम बेल लेंगे अच्छे से बहुत ही पतला बेलना है हमें अगर क्रंची चाहिए तो बिल्कुल पतला बेलना बहुत जरू मैं यहां पर छोटा सा गिलास ले ले ली हूँ आपका टोरी या धकन भी ले सकते हैं और यह देखिए इसे छोटा-छोटा हम काट लेंगे छोटी-छोडी पूरिया वना लेंगे यह देखिए और एक्स्ट्रा को हम निकाल लेंगे बाद में यूज कर लेंगे अब मैं सु अब एक कटोरी में पानी लेंगे पानी की एक लकीर बना लेंगे यह देखिए और उसी के उपर दूसरी पूरी रख लेंगे और उसमें भी पानी की लकीर बनाएंगे ऐसे हम छै लेयर हम बना लेंगे यह देखिए बिल्कुल सेंटर में हमें पानी की लकीर बनाना है और ह में ऐसे रख लेना है, आप पर 6 पूरियां रखी हूं, आप ज्यादा कम या ज्यादा कर सकते हैं, मैं यहाँ पे 1 लकड़ी का चमच ले लिए हूं, यह देखिए, अब बीचों बेग जहां पर हम पानी लगा हैं, वहां पर हम थोड़ असा प्रेशर देंगे, हलका प्रेशर ये देखिए ताकि ये सभी एक आपस में चिपक जाए ये देखिए बिल्कुल अलग-अलग लेयर बन चुका है सभी को हम बना लेंगे यहां पर मैं गैस अन करके कढ़ाई चढ़ा दी हूँ उसमें तलने के लिए तेल डाल दी हूँ अब तेल को हलका गर्म होने देते हैं अ हमें लेयर को खोलना है बहुत ही आसानी से ये लेयर खुल जाती है ये देखिए बस थोड़ असा बस हमें प्रयास करना रहता है फिर ये अपने आप खुल जाता है लेयर अब हम दूसरी मठ्री को डाल देंगे ये देखिए बहुत ही आसानी से ये खुल जाता है सभी मठ् लो फ्लेम में ही हमें तलना है और थोड़ा सा हमें इस लेयर को खोलते रहना है यह देखिए यह बहुत ही अच्छे से यह बन जाता है और बहुत आसानी से बनता है यह देखिए सभी मठ्रियों को ऐसे ही डालते रहना है और लेयर को खोल देना है ये देखिए लेयर खोलने के बाद फिर दूसरा मठ्रिय डाल देंगे ये देखिए हमें light brown ही करना है ये देखिए ये बन चुका है अब इसे हम निकाल लेंगे paper napkin में यह देखिए सभी को हम निकाल लेंगे यह बहुत ही जल्दी बन जाता है तो सभी को हम ऐसे निकाल लेंगे देखिए मैं तोड़ कर भी दिखाती हूँ बहुत ही क्रंची है यह देखिए बहुत ही क्रंची बना है अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें मेरा ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन शूब रहे